सेवैयाँ और सेवई की खीर तो आपने बहुत खाई होंगी, तो फिर चलिए इसी सेवई से आज कुछ नया बनाते हैं। कुछ ऐसा बनाएंगे जिसको खाकर इस ठंड में मज़ा ही आ जाएगा। इसके लिए हमें चाहिए सेवई। वैसे तो ये होममेड सेवई है, पर आपको मार्केट में भी ये आसानी से मिल जाएगी। और अगर आपको इस होममेड सेवई की recipe चाहिए तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। तो अब मैंने ले लिया है एक पैन और उसमें डालेंगे दो से ढाई कप पानी। पहले तो हम इसमें एक बॉयल आ जाने देंगे। बॉयल आ जाने के बाद हम इसमें डालेंगे सेवई। सेवई मैं ले रही हूँ दो कप। सेवई को हम पानी में ज़्यादा देर बॉयल नहीं करेंगे, बस इसको दो से तीन मिनट उबाल लेना है और इसके बाद इसको पानी से अच्छी तरह छान कर निकाल लीजिए। आप देख सकते हैं मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और मैंने लिया है एक बड़ा सा झरना। आप किसी भी झरने से इसको पानी से निकाल सकते हैं। तो ये लीजिए हमारी खिली खिली सेवई बॉयल हो चुकी है। अभी मैंने लिया है एक पैन और उसमें डाला है एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल को गर्म हो जाने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है एक मीडियम साइज का अनियन और उसको ऑमलेट चॉप्ड करके डाला है इसमें। प्याज को बस हम हल्का सा सौटे करेंगे। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ दो हरी मिर्च छोटे टुकड़ों में कटी हुई और तीन से चार जवा लहसुन के, और वो भी छोटे छोटे टुकड़ों में कटे हुए। इन सारी चीज़ों को हमें हल्का सा सौटे कर लेना है। इनको हमें ज़्यादा डार्क ब्राउन या फिर गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस इसको हल्का सौटे करेंगे और इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च कटी हुई। इसको भी बस एक से दो बार चम्मच से चला लेंगे। और अब इसमें डालेंगे छोटे टुकड़ों में कटे हुए टमाटर। अब टमाटरों को हम एक से दो मिनट तक सॉफ्ट कर लेंगे। टमाटरों को एकदम से सॉफ्ट करने के लिए और जल्दी से सॉफ्ट करने के लिए इसमें नमक डालना होता है। तो स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसको जल्दी से सॉफ्ट कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे और पिसे हुए मसाले। तो मैंने इसमें डाला है एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक मैगी मसाला। अब इसको एक से दो मिनट तक अच्छी तरह भून लीजिए। फिर इसमें डाल देंगे बॉईल किया हुआ सेवई और फिर इसको अच्छी तरह इन मसालों में मिला लीजिए चम्मच से। अभी से इसको देखने से ही chawmin वाली फीलिंग्स आ रही है। आप इसको एक बार इस तरह से ट्राई करके देखिए, इसका टेस्ट सुपर tasty लगेगा और फिर आप chawmin को भूल जाएंगे और इसको ही खाना पसंद करेंगे। मैंने सेवइयों को हल्के हल्के हाथों से अच्छी तरह मसालों में मिला लिया है और मैंने एक और टमाटर को स्लाइस्ड में काट लिया है और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, करीब एक टेबलस्पून से थोड़ा सा कम, और इसको एक बार फिर से अच्छी तरह मिला लेंगे।
इसको हल्के हल्के हाथों से मिलाएंगे ताकि सेवई मैश ना हो और ये खिला खिला ही रहे, ताकि ये दिखने में भी अच्छा लगे। अभी मैंने ऊपर से डाला है एक और मैगी मसाला। अगर आप चाहें तो इसमें और भी स्पाइसेस को अपने पसंद के ऐड कर सकते हैं। तो ये लीजिए हमारा तीखा चटपटा सेवई का chawmin तैयार है। अब इसको गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कीजिए और इन्जॉय कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस ठंड में खाइए और सबको बनाकर खिलाइए। Thank you for watching my video. Bye bye and take care.